हिंद। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आज फिर आपके अपने YouTube channel AVTAR.study में। मैं पाल प्रवीण आज के वीडियो में बात करेंगे संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद। आज का पार्ट टू है और पार्ट वन हम अपलोड कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप पार्ट वन देख सकते हैं। ठीक है, तो आप सभी लोग वीडियो को भी शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पूरा टेस्ट हल करें और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताएं कि आपने तीस प्रश्नों में कितने प्रश्नों का सही से आंसर किया है। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज की शानदार क्लास। आज का पहला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? यानी धन विधेयक की जो परिभाषा है साथियों, ये संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। तो इस प्रश्न के अगर राइट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 110 में। ठीक है, अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा भी दी गई है, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट करिएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? संचित कोष साथियों क्या होता है? जहां पर सरकार का जो खजाना होता है साथियों वह रखा होता है, तो उसको संचित कोष कहा जाता है। और कौन सा अनुच्छेद साथियों से संबंधित है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त तो सभी। इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 112, अनुच्छेद एक सौ छियासी, छियालीस और अनुच्छेद 148। आपने इसको नोट करना, करना है। ठीक है, ये सभी जो अनुच्छेद हैं ये आपके संचित कोष से संबंधित हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान का निम्न में कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट करेंगे। भारतीय संविधान का निम्न में कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति को प्रदान करता है? तो किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश की जो शक्ति है वह जारी करने का प्रावधान दिया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 123 में। ठीक है, अनुच्छेद 123 में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? क्वेश्चन नंबर चार मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? यानी न्यायाधीश पर भी महाभियोग चलाया जा सकता है और इसका प्रावधान दिया गया है साथियों ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 124 में। ठीक है, आपने इसको नोट करना है। अनुच्छेद 124 में बताया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं साथियों, इन पर भी महाभियोग चलाया जा सकता है और इसकी जो चर्चा है वह आर्टिकल या अनुच्छेद 124 में बताई गई है। अगला ऑप्शन है, भारतीय सॉरी राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद से अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। आपने इसको नोट करना है। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको स्टार बना करके नोट करेंगे।
अगला ऑप्शन है, सर्वोच्च न्यायालय ने अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपलब्ध है, उपबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर सवाल कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। ये व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में इसके बारे में चर्चा की गई है, आप इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर अवध्य होकर अवध्य कर होगी? ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट करेंगे। और इस प्रश्न के अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद इकतालीस, सॉरी एक सौ इकतालीस, अनुच्छेद एक सौ इकतालीस में यह चर्चा की गई है, आप इसको नोट करना है। साथियों आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, जिसका आधार है। न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है साथियों, जिसका आधार मतलब किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 32 के अंतर्गत। ठीक है, अनुच्छेद 32 के अंतर्गत उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, आप इसको नोट करिएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? क्वेश्चन नंबर नौ है और इस प्रश्न के अगर राइट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 233 में। ठीक है, इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 233 के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 245 इस प्रश्न का राइट आंसर है। आप सभी लोग इसको स्टार बना करके नोट करेंगे। अगला ऑप्शन है, किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं? ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट जो शक्तियां हैं वह केंद्र के पास है? तो किस अनुच्छेद के तहत है साथियों? वह हो साथियों ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 248 के अंतर्गत। ठीक है, अनुच्छेद 248 के अंतर्गत केंद्र के पास बहुत सारी ऐसी अवशिष्ट शक्तियां हैं, इसको आप नोट करेंगे। अगला ऑप्शन है, राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? यानी राज्यों के द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? जो राज्य सरकार है, ठीक है, सॉरी, जो केंद्र सरकार है, संसद है, वह राज्यों के लिए किस प्रकार यानी किस अनुच्छेद के तहत कानून बनाती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद दो के अंतर्गत संसद राज्यों के लिए कानून बनाती है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? विधि यानी कानून बनाने की शक्ति को प्रदान करता है। राइट आंसर है इस प्रश्न का option number D, option number D अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत राज्य सूची के विषय में संबंध में कानून या विधि बनाने की शक्ति को प्रदान किया गया है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतरराष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है क्वेश्चन नंबर चौदह, आप सभी लोग इस प्रश्न का राइट आंसर देंगे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद दो सौ तिरपन, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ तिरपन में अंतरराष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की जो शक्ति है वह दो सौ तिरपन में बताई गई है। अगला ऑप्शन है, केंद्र सरकार, केंद्र सरकार सॉरी केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद दो सौ छप्पन से, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ छप्पन से अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में। इस पॉइंट को भी आपने नोट करना है। यहाँ पर केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध वर्णित है, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद दो सौ छप्पन के तहत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश देती है। आपने इस पॉइंट को नोट करना है। अगला ऑप्शन है, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट करेंगे। तो यहाँ पर अगर बात करें साथियों राइट आंसर की, ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान दिया गया है। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान दिया गया है? तो वित्त आयोग के गठन के प्रावधान की चर्चा साथियों ये दी गई है अनुच्छेद 280। इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आप सभी लोग इसको नोट करेंगे, ठीक है। अनुच्छेद 280 में अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान दिया गया है।
संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार ही है, यह बताया गया है। यानी संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह किस अनुच्छेद में बताया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए और इस वीडियो के माध्यम से तीस महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यहाँ पर अगर साथियों राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 300 के काम में, ठीक है, अनुच्छेद 300 के काम में संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार बना दिया गया था। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नैसर्गिक न्याय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई के अधिकार का समावेश किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नैसर्गिक न्याय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई के अधिकार का समावेश किया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 311। आपने इसको नोट करना है, अनुच्छेद 311 इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना प्रावधान करता है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना प्रावधान करता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, अनुच्छेद 312। इस प्रश्न का जो राइट आंसर है अनुच्छेद 312, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया है? क्वेश्चन नंबर 22 और राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 311। अनुच्छेद 311 में, ठीक है, इस पॉइंट को आप नोट करना है, यहाँ पर लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया गया है। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? यानी किस अनुच्छेद के द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है, इस किस अनुच्छेद में बताया गया है? ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 315 में, ठीक है, अनुच्छेद 315 में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, संविधान का अनुच्छेद 312 संबंधित है। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, आप सभी लोग इसको नोट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 24, अनुच्छेद 312 साथियों किससे संबंधित है? राइट आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, ये अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित है, आपने इसको नोट करना है, ठीक है, अनुच्छेद 312 अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित है। अगला ऑप्शन है, संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, आप सभी लोग इसको नोट करेंगे। तो संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? सही आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 320 के अंतर्गत, ठीक है, अनुच्छेद 320 के अंतर्गत संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किया गया है, आप इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है?
संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के प्रावधान दिए गए हैं? तो राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 324 में। ठीक है, अनुच्छेद 324 में संविधान के निर्वाचन आयोग के प्रावधान दिए गए हैं। अगला ऑप्शन है, लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है और इस प्रश्न का जो राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 331। ठीक है, अनुच्छेद 331 के अंतर्गत लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधियों के लिए प्रावधान दिए गए हैं। अगला ऑप्शन है, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो सही आंसर है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 338 एवं अनुच्छेद 338 के ए में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान दिया गया है। इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 38 और अनुच्छेद 338। ठीक है, अनुच्छेद 338 एवं अनुच्छेद 338 के ए में यह प्रावधान दिए गए हैं। अगला ऑप्शन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य भाषा का यानी हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? राइट आंसर इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 343 का जो का है, जो फर्स्ट है, ठीक है, उसमें हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की राज्य भाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, आप सभी लोग इसको नोट करेंगे। और आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न है और इस प्रश्न के अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 343 में, ठीक है, यह बताया गया है कि संघ की राज्य भाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। साथियों कमेंट करके हमको जरूर बताएं कि आपने 30 प्रश्नों में कितने प्रश्नों का सही से आंसर किया है। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। साथियों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।